नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि मंत्री ने सहकारी समितियां अधिनियम 2008 का प्रस्ताव किया निरस्त। कृषि पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने नवीन एवं स्वीकृत झारखंड सहकारी समितियां अधिनियम 2008 के प्रस्ताव को निरस्त कर दिया है। बैद्यनाथ समिति की अनुशंसा के आलोक में झारखंड सहकारी समिति अधिनियम 2008 का प्रस्ताव बना था, लेकिन इसने कभी अधिनियम का रूप नहीं लिया। इसके बावजूद इसे लेकर सहकारी समितियां से जुड़े लोग और आम नागरिकों में भ्रम की स्थिति बनी हुई थी। इस प्रस्ताव के निरस्त होने के बाद अब संशय की स्थिति समाप्त हो गई है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के अनुसार 26 और 27 नवंबर को राज्य के कई जिलों में हल्की बारिश होगी। बता दें, बादलों की वजह से दो दिनों के लिए ठंड घटेगी, लेकिन बादलों के साफ होते ही फिर से ठंड बढ़ने लगेगी। सरना आदिवासी धर्म कोड 30 नवंबर तक लागू नहीं तो करेंगे आंदोलन। झारखंड विधानसभा से सरना आदिवासी धर्म कोड पारित होने के बाद अब इसे लागू करने को लेकर आदिवासी संगठन लामबंद हो रहे हैं। केंद्र सरकार से इसे 30 नवंबर तक लागू कराने की मांग कर रहे हैं। ऐसे नहीं करने पर वे आंदोलन का अल्टीमेटम दे रहे हैं। बता दें, केंद्रीय सरना समिति ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और पंचायतों का दौरा कर लोगों को एकजुट किया जा रहा है। कोरोना जांच का चलेगा एक और महाअभियान। राज्य सरकार कोरोना वायरस के संक्रमण की जांच का एक और महाअभियान चलाएगी। हालांकि अभी इसे लेकर आदेश जारी नहीं हुआ है। अभी तक जो तैयारी है इसके अनुसार 29 या 30 नवंबर को अभियान चलाकर रैपिड एंटीजन किट से लोगों की कोरोना जांच की जाएगी। अधिकांश संभावना 30 नवंबर को अभियान चलाने की है। होटल अशोक पर होगा झारखंड का स्वामित्व। रांची के डोरंडा स्थित होटल अशोक पर झारखंड सरकार का मालिकाना हक होगा। बता दें, झारखंड सरकार पिछले तीन वर्षों से बंद इस होटल के इक्यावन फीसदी शेयर भारत पर्यटन विकास निगम से खरीदेगी। मंगलवार को इसे लेकर मुख्यमंत्री hemant Soren की उपस्थिति में दोनों पक्षों ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए। राज्य सरकार इक्यावन फीसदी शेयर के बदले में आईटीडीसी को छह करोड़ रुपए का भुगतान करेगी। राजधानी में पच्चीस हजार उपभोक्ताओं का कटेगा बिजली कनेक्शन। राजधानी में बिजली बिल के बकायेदारों का कनेक्शन काटने का अभियान जोरों शोरों से शुरू हो गया है। बिजली विभाग के अधिकारियों का कहना है कि यह अभियान अब लगातार जारी रहेगा। राजधानी में पच्चीस हजार उपभोक्ताओं पर बिजली का बकाया है और जब तक सभी उपभोक्ताओं से बकाये की वसूली नहीं हो जाती, अभियान तब तक चलता रहेगा। बंगाल, बिहार, झारखंड के लिए एक दिसंबर से चलेगी छः स्पेशल ट्रेन। बंगाल, झारखंड और बिहार के लिए पूर्व रेलवे एक दिसंबर से छः स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू कर रही है। बता दें, दो दो ट्रेनें सियालदा एवं हावड़ा से खुलेगी, जबकि एक ट्रेन मालदा तथा एक train Bhagalpur Ranchi special train खुलने जा रही है।
मैट्रिक इंटरमीडिएट में प्रश्न पत्रों के बदलाव की तैयारी। झारखंड में अगले साल होने वाली मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के प्रश्नों में बदलाव किए जाएँगे। एक तरफ जहाँ ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की संख्या बढ़ाई जाएगी, वहीं सब्जेक्टिव प्रश्नों में ज़्यादा विकल्प दिए जाएँगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग सीबीएसई समेत दूसरे राज्यों के परीक्षा के पैटर्न का अध्ययन कर रहा है। इस महीने के अंत तक इस पर अंतिम निर्णय लिए जाने की संभावना है। दुमका पाकुड़ के कारोबारियों से 900 करोड़ की वसूली होगी। दुमका और पाकुड़ जिलों में अवैध रूप से पत्थर खनन कर पर्यावरण को क्षति पहुँचाने में एनजीटी के प्रिंसिपल बेंच नई दिल्ली ने दोनों जिलों के चार सौ सड़सठ पत्थर कारोबारियों पर करीब 900 करोड़ रुपए का आर्थिक दंड निर्धारित किया है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल द्वारा पारित आदेश के आलोक में खनन पट्टाधारियों, अवैध पत्थर खदान संचालकों के साथ ही बंद पत्थर खदानों के संचालकों से दंड की राशि वसूल की कार्रवाई शुरू हो गई है। झारखंड वासी मास्क का उपयोग जरूर करें, मंत्री। झारखंड के स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि पूरे विश्व में एक बार फिर कोरोना के संक्रमण की आशंका जताई जा रही है। इसको लेकर राज्य सरकार भी गंभीर है और इससे बचने के हर संभव उपाय कर रही है। उन्होंने मंगलवार को कहा कि झारखंड वासियों से अनुरोध है कि मास्क का उपयोग जरूर करें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। इसको लेकर प्रशासन भी मुस्तैदी से अपना कार्य कर रही है। इसके लिए आप सभी से अनुरोध है कि प्रशासन को सहयोग करें और उनके द्वारा चलाए जा रहे अभियान में अपना सहयोग दे। झारखंड में 233 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची तिरानवे, बोकारो ग्यारह, चतरा तीन, देवघर ग्यारह, धनबाद तेरह, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम अट्ठाईस, गढ़वा पाँच, गुमला चार, गिरिडीह तीन, जामताड़ा दो, खूंटी चार, कोडरमा तीन, लातेहार एक, लोहरदगा तीन, पलामू एक, रामगढ़ सत्ताईस, साहेबगंज पाँच, सरायकेला तीन, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम छः मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख सात हज़ार नौ सौ इक्कीस है, जबकि एक लाख चार हज़ार सात सौ चौबीस लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ पचपन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बानबे लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ अंठानवे है, जबकि छियासी लाख इकतालीस हज़ार चार सौ चार लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चौंतीस हज़ार सात सौ तैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौवालीस हज़ार दो सौ पैंतालीस मिले हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ पैंसठ है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस बाईस सौ बयालीस है। खूंटी से पीएलएफआई के दो उग्रवादी गिरफ्तार। रनिया पुलिस ने मंगलवार को प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के दो सक्रिय उग्रवादी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार उग्रवादी में डेबा तोपनो उर्फ सूर्या तथा विवेक सिंह शामिल हैं। दोनों की गिरफ्तारी रनिया थाना क्षेत्र के गड़ाहातू गाँव से हुई है। उनके पास से पुलिस ने अल्टो कार और नक्सली प्रचार संबंधी पर्चे बरामद किए हैं।
संविदा कर्मियों के सेवा अवधि विस्तार प्रस्ताव स्वीकृत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सहायक वन रक्षक के रिक्त पदों पर अस्थायी रूप से संविदा के आधार पर नियुक्त सेवानिवृत्त कर्मियों की सेवा अवधि विस्तार करने के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अंतर्गत सहायक वन रक्षकों की कमी तथा विभागीय कार्य प्रभावित होने के कारण 31 अक्टूबर 2019 को जारी आदेश के तहत कुल 12 सेवानिवृत्त कर्मियों को एक वर्ष के लिए संविदा के आधार पर नियुक्त किया गया था। देवघर डीसी ने की एयरपोर्ट निर्माण कार्य की बैठक। देवघर उपायुक्त मंजूनाथ की अध्यक्षता में मंगलवार को देवघर एयरपोर्ट निर्माण कार्य के प्रगति की समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान उपायुक्त द्वारा पूर्व में दिए गए दिशा निर्देश के अनुपालन की समीक्षा करते हुए संबंधित अधिकारियों को सख्त निर्देशित किया गया कि निर्माण कार्य में आ रही समस्याओं को दूर करना हम सभी की प्राथमिकता है। ऐसे में कार्यपालक अभियंता विद्युत आपूर्ति प्रमंडल देवघर संबंधित विभाग से आपसी समन्वय के साथ तय समय में बिजली के खंभों व तारों को हटाने काम पूर्ण कर लेंगे। छह नक्सलियों की गिरफ्तारी पर पुरस्कार राशि की घोषणा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी और पीएलएफआई के फरार चल रहे छह सक्रिय नक्सली की गिरफ्तारी पर नए पुरस्कार राशि की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने 120 नक्सलियों पर पहले से घोषित पुरस्कार राशि का नवीकरण करने और एक भाकपा माओवादी पर पुरस्कार राशि का उत्क्रमण करने से संबंधित प्रस्ताव को मंगलवार को मंजूरी दी है। बता दें, वर्तमान समय में दो सौ उनासी नक्सलियों के खिलाफ पुरस्कार उद्घोषित है। इसमें से 106 नक्सली या तो गिरफ्तार हो चुके या आत्मसमर्पण कर चुके हैं। झारखंड में पर्यटन की असीम संभावनाएँ, मुख्यमंत्री। झारखंड राज्य यूँ तो खनिज व खनन से जुड़े कार्यों के लिए जाना जाता है, लेकिन झारखंड को टूरिज्म के क्षेत्र में भी पहचान मिले, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। झारखंड में टूरिज्म की असीम संभावनाएँ हैं। यह बातें मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को प्रोजेक्ट बिल्डिंग स्थित सभागार में आईटीडीसी और जेटीडीसी के बीच होटल अशोक के स्वामित्व को लेकर हुए एमओयू के बीच कही। दस दिनों में आधार से जोड़े सभी राशन कार्ड, दुमका डीसी। आपूर्ति विभाग की बैठक मंगलवार को डीसी राजेश्वरी बी की अध्यक्षता में आयोजित हुई। बैठक में डीसी ने लाभुकों के आधार सीडिंग से संबंधित कार्य को पूर्ण करना, राशन दुकानों को बराबर यूनिट देना, राशन कार्ड का आवेदन और लैप्स समेत अन्य बिंदुओं पर क्रमवार चर्चा की। बैठक में डीसी ने प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी को झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत प्राप्त आवेदनों को जल्द से जल्द राशन कार्ड उपलब्ध कराने का निर्देश भी दिया है।
25 नवंबर से चलेगा सघन मास्क चेकिंग अभियान। धनबाद डीसी धनबाद डीसी उमाशंकर सिंह के निर्देश पर 25 नवंबर से सघन मास्क चेकिंग अभियान शुरू किया जाएगा। इस संबंध में उपायुक्त ने कहा है कि त्योहारों की समाप्ति के बाद कोरोना संक्रमण के बढ़े खतरे से निपटने के लिए जिला के शहरी एवं अर्ध शहरी क्षेत्रों के प्रमुख स्थानों पर सघन मास्क चेकिंग अभियान तथा शारीरिक दूरी का अनुपालन सुनिश्चित करवाना अत्यंत आवश्यक है। उन्होंने कहा कि जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने तत्काल प्रभाव से प्रमुख चौक चौराहे, यातायात मार्ग, हाट बाजार आदि में दंडाधिकारी एवं पुलिस के सहयोग से सघन मास्क चेकिंग अभियान 25 नवंबर से शुरू किया जाएगा। शौचालय निर्माण कार्य में अनियमितता पर होगी कार्रवाई। पलामू उपायुक्त पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में मंगलवार को पेयजल स्वच्छता विभाग के कार्यों की समीक्षा की गई। बैठक में उपायुक्त ने स्वच्छ भारत मिशन के तहत बन रहे शौचालय निर्माण कार्य की जानकारी ली। इस दौरान बताया गया कि जिले में अब तक चौबीस हज़ार पचास शौचालय निर्माण पूर्ण कर लिया गया है एवं शेष पर कार्य जारी है। इस पर उपायुक्त ने शेष बचे शौचालय के निर्माण को जल्द से जल्द पूर्ण करने की बात कही है। इस दौरान उन्होंने कहा कि शौचालय निर्माण में अनियमितता की शिकायत मिलने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। धान अधिप्राप्ति के लिए रामगढ़ में तेरह पैक्स खुले। रामगढ़ जिले में किसानों से धान अधिप्राप्त करना सबसे अहम कार्य है। किसानों की सुविधा के लिए जिले में तेरह पैक्स का संचालन किया जा रहा है। इस बात की जानकारी मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में डीसी संदीप सिंह ने दी। उन्होंने कहा है कि पिछले वर्ष सिर्फ छह पैक्स केंद्र से धान की अधिप्राप्ति की जा रही थी, लेकिन इस वर्ष उनकी संख्या में इजाफा किया गया है। बिना मास्क पकड़े जाने पर पाँच सौ रुपये जुर्माना। झारखंड की राजधानी रांची में बिना हेलमेट और मास्क के घूमने वालों पर अब जिला प्रशासन सख्ती बरतने के मूड में है। जुर्माना के साथ साथ अब बगैर मास्क के घूमने वालों का कोविड नाइन्टीन टेस्ट भी कराया जाएगा और अगर उनकी कोरोना टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो सीधे उन्हें कोविड केयर सेंटर में भेज दिया जाएगा। यही नहीं, मास्क चेकिंग की जिम्मेदारी ट्रैफिक पुलिस को दी गई है, जो शहर भर में बगैर मास्क और हेलमेट के घूमने वालों पर कार्रवाई होगी। बता दें, रांची जिला प्रशासन के निर्देश के बाद अब ट्रैफिक पुलिस फिर से मास्क न पहनने वालों से पाँच सौ रुपये का जुर्माना वसूल करेगी। राज्य में एक्टिव केस रांची आठ सौ छियासठ, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ चार, बोकारो एक सौ चौबीस, धनबाद एक सौ, गुमला अंठानवे, रामगढ़ सतासी, सरायकेला अड़सठ, पलामू चौवन, पाकुड़ बावन, गढ़वा पचास, देवघर तैंतालीस, जामताड़ा तैंतालीस, चतरा इकतालीस, हजारीबाग चालीस, साहेबगंज चालीस, दुमका उनचालीस, खूंटी छत्तीस, लोहरदगा तैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम तैंतीस, कोडरमा उनतीस, लातेहार इक्कीस, गिरिडीह पंद्रह, सिमडेगा चौदह व गोड्डा में बारह मरीज एक्टिव हैं। धन्यवाद।